हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। बहुत सारी महिलाओं को फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम इस फेज़ में आती है कि जब वो Pregnancy प्लान कर रही होती हैं, वो ovulation भी ट्रैक करती हैं, सही समय पे संबंध भी बनाती हैं और सब कुछ बिल्कुल सही ढंग से होता है उनके अकॉर्डिंग, लेकिन फिर भी पीरियड्स आ जाते हैं और आप काफ़ी ज़्यादा टेंशन में आ जाती हैं कि ऐसा क्या हो रहा है कि मैं सब कुछ फॉलो तो कर रही हूँ, ovulation के बारे में मालूम है, मैंने रिलेशन भी बनाया है, लेकिन फिर भी कंसीव होने में दिक्कत आ रही है। एक्चुअली मैं फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि Implantation के वक्त में यानी पीरियड से लगभग आपको जो है बीसवें दिनों से कुछ ऐसे मिस्टेक्स हैं जो नहीं करनी है। काफ़ी कॉमन मिस्टेक्स हैं जो हर जो फीमेल हैं वो करती हैं। डेली लाइफ की ऐसे कुछ काम है, रूटीन है जो करनी ही पड़ती है और जिसमें थोड़ी सावधानी अगर बरती जाए तो आपका आरोपण Implantation कभी भी गड़बड़ नहीं होगा, ख़राब नहीं होगा और आपका अर्लियर मिसकैरेज नहीं होगा। आपके Implantation सक्सेस हो जाएंगे, गर्भ में बच्चा आरोपित हो जाएगा, गर्भ में बच्चा चिपक जाएगा सही जगह पर और फिर आपकी Pregnancy की जर्नी आगे चालू हो जाएगी, शुरू हो जाएगी और वो सेफ भी रहेगी। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कम्प्लीटली पूरा देखना बहुत इंपॉर्टेंट है।
क्योंकि फ्रेंड्स मैं
वही सारे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करती हूँ जिसमें आपका जीरो कॉस्ट हो, कोई पैसा ना लगे, नेचुरल Pregnancy कंसीव हो जाए और विदाउट एनी किसी भी प्रॉब्लम के। So friends, I really hope कि ये वीडियो भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। एक्चुअली फ्रेंड्स होता क्या है कि इंडियन स्पाइसेस की काफ़ी ज़्यादा महत्व है इंडिया के अंदर। हम स्पाइसेस हर खाने में यूज़ करते हैं, थोड़ा चटपटा खाना भी पसंद करती हैं फीमेल्स। लेकिन फ्रेंड्स मैं एक्चुअली मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आप Pregnancy प्लान कर रही हैं तो आपको Implantation के फेज़ में यानी पीरियड्स के 20वें दिनों से कभी भी स्पाइसी फूड का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसा क्यों? स्पाइसी फूड आपके बॉडी में हीट को जनरेट करती हैं और जैसे ही हीट बढ़ता है ये अर्लियर मिसकैरेज की संभावना को बढ़ा सकती हैं और आपको पीरियड्स स्टार्ट हो सकते हैं। इस वजह से कभी भी आपको स्पाइसी फूड नहीं खाना है। जो भी दोस्तों आप खाना खा रही हैं उसमें तेल और मसाले कम हो, इस बात का ध्यान आप आवश्यक रूप से ज़रूर रखिएगा। इसके अलावा कुछ ऐसे काम मैं बताने वाली हूँ जो बेहद इंपॉर्टेंट है। ये आपकी बच्चेदानी की मजबूती के लिए है, आपके बच्चेदानी में ऑक्सीजनेटेड ब्लड के सप्लाई के लिए है। जितना अच्छे से ब्लड का संचार आपके बॉडी के अंदर यूट्रस की तरफ जाएगा उतनी ही ज़्यादा संभावना आपके आरोपण की सक्सेसफुली यानी सफल आरोपण की संभावना बढ़ जाती है। तो इसके लिए नंबर वन, आपको ऑलवेज बटरफ्लाई एक्सरसाइज करनी है। बटरफ्लाई एक्सरसाइज बहुत अच्छा होता है आपके पेल्विक मसल्स की तरफ ब्लड का फ्लो अच्छे से पहुंचाने के लिए और जिसकी वजह से Implantation सफलतापूर्वक हो जाता है।
दूसरी एक्सरसाइज होती है friends breathing exercise. Breathing exercise एक बहुत ही बेस्ट एक्सरसाइज है जिससे कि फ्रेंड्स मेंटल रिलैक्समेंट तो होती ही है, साथ ही साथ आपके बॉडी का हीट जो है वो बैलेंस में हो जाता है और जिसकी वजह से Implantation में सपोर्ट मिल जाता है। इसके अलावा leg up the wall position एक बहुत ही बेस्ट एक्सरसाइज है जो हाईली रिकमेंड किया जाता है उन कपल्स को जो Pregnancy प्लान कर रहे होते हैं। ऐसा करने से यानी कि आपके लेग्स को ऊपर रखने की वजह से क्या होता है कि आपके पेल्विक मसल्स की तरफ बहुत ही अच्छे से ऑक्सीजनेटेड ब्लड सप्लाई होता है, आपका यूट्रस काफ़ी मजबूत होता है और ये जो एक्सरसाइज है वो डेली बेसिस पे आपको 10 से 15 मिनट करना चाहिए। मॉर्निंग के समय the best होता है टाइम, उस समय आपको ज़रूर डेली बेसिस पे ये एक्सरसाइज को आपको ज़रूर करना चाहिए। ये एक्सरसाइज से आपका Implantation बहुत ज़्यादा मजबूती से होगा और कभी भी डिस्ट्रॉय नहीं होगा, यानी मिसकैरेज नहीं होगा। इसके अलावा कुछ बातों का और भी ध्यान रखिए। बहुत हेवी वेट नहीं उठाइए, इस वक्त बहुत ज़्यादा सीढ़ियाँ नहीं चढ़िए, कई बार बहुत ज़्यादा रस्सी कूदना या साइकिलिंग करना या हैवी वर्कआउट करने से भी आपका Implantation ख़राब हो सकता है। तो ऐसे किसी भी एक्टिविटी से बच के रहें जो काफ़ी ज़्यादा हाईली प्रेशर आपके पेट के नाभि के नीचे के हिस्से पे देती हो। जैसे कई सारी महिलाएं उकड़ू पोजीशन में बैठ करके घर के काम करती हैं, बर्तन धोना, पोछा लगाना या फिर फ्रेंड्स कपड़े धोना, भारी बाल्टियाँ उठाना, सीढ़ी पे लेकर के जाना, तो ये सारे काम को थोड़ा सा अवॉइड करिए और ये काम को दूसरों को सौंप दीजिए।
इसके अलावा।
फ्रेंड्स जितना हो सके गर्म तासीर की चीज़ों से बच के रहिए। जैसे कि फ्रेंड्स बहुत सारे सब्जी भी होती हैं जो गर्म तासीर की होती हैं, शरीर में गर्मी पैदा करती हैं, जैसे कि कटहल हो गया, ड्रम स्टिक यानी सुरजना फली की सब्जी हो गई। इसके अलावा फ्रेंड्स पपीता कच्चा या फिर अनानास खाना, खजूर का सेवन करना, ऐसे कई सारे जो चीज़ें होती हैं वो नेचुरली हीट पैदा करती हैं शरीर के अंदर। तो इन सारी चीज़ों का चयन कम से कम करिए, क्योंकि ये सारी चीज़ें आपके यूट्रस को स्टिमुलेट करती हैं और आपके मिसकैरेज की संभावनाओं को बढ़ा सकती हैं, बॉडी में हीट जनरेट कर सकती हैं। इसलिए इन चीज़ों से भी दूरी बनाए रखिए। गर्म पानी पीना, गर्म चाय पीना, गर्म कॉफ़ी पीना, इन सब चीज़ों से भी दूरी बना लीजिए, क्योंकि ये सारी चीज़ें भी आपके शरीर के अंदर Implantation को सपोर्ट नहीं करती हैं। चाय और कॉफ़ी स्पेशली कैफीन से भरी हुई होती है। कैफीन एक तरह का ऐसा तत्व होता है जो यूट्रस में Implantation को ख़राब करता है, आपके यूट्रस को बार-बार संकुचित करता है, जिसके लिए प्रेरित करता है और जिसकी वजह से अर्लियर मिसकैरेज की बहुत ज़्यादा हाईली चांसेस हो जाती हैं। तो इन बातों का अगर छोटी-छोटी सी पॉइंट्स का ध्यान रखेंगी तो आपकी चाहे वो आईवीएफ की ट्रीटमेंट हो, आईयूआई की ट्रीटमेंट हो, सबको सफल होंगी। और नेचुरल कंसेप्शन में तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ही, अगर आप काफ़ी टाइम से वेट कर रही हैं Pregnancy की गुड न्यूज़ की। I really hope ये छोटी सी वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए मेक श्योर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपकी अगर कोई क्वेरी है तो आप मुझे मेल कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स मिलती हूँ अगले वीडियो में जल्द ही एक बहुत ही अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना रखिएगा पूरा ध्यान। Take care guys, thanks for watching.